Live cities की नाइट बुलेटिन दिन भर बिहार में आपका स्वागत है। मैं गरिमा भारती। सबसे पहले आज की सुर्खियों पर एक नजर। पटना Civil Court में बम ब्लास्ट से मची अफरा तफरी, दारोगा जख्मी। नेता प्रतिपक्ष Tejashwi यादव ने BJP को घेरा, कहा बिहार में आ गया महाजंगल राज। JDU के गोपाल मंडल ने फिर कहा JDU में क्यों आएंगे मुस्लिम विधायक। राष्ट्रपति पद की एनडीए उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू 5 जुलाई को आएंगी पटना। अपने पक्ष में वोटों के लिए विभिन्न दलों से करेंगी संपर्क। अग्निपथ को लेकर जीतन राम मांझी का बड़ा बयान, इस योजना को वापस लेना ही होगा केंद्र सरकार को। कटिहार में बैंक ग्राहक सेवा केंद्र से 10 लाख की लूट। बिहार में 75 बीडीओ समेत 1400 सरकारी कर्मियों का तबादला। बिहार में मॉनसून ने दिखाना शुरू किया तेवर, सूबे की कई नदियों का बढ़ा जलस्तर। अब खबरें विस्तार से। पटना Civil Court में आज उस समय अफरा तफरी मच गई जब ब्लास्ट हो गया। इसमें दरोगा समेत कई पुलिसकर्मी घायल हो गए हैं। घटना के बाद इलाके में हड़कंप मच गया। घायल पुलिसकर्मियों को अस्पताल में भर्ती करवाया गया। मौके पर कई आला अधिकारी पहुंचे। बताया जाता है कि कदम कुआं थाने के एसआई उमाकांत राय पिछले दिनों हॉस्टल से जब्त बारूद को लेकर कोर्ट गए थे ताकि परमिशन लेकर डिस्पोजल कराया जा सके। उसी क्रम में बारूद ब्लास्ट कर गया और एसआई गंभीर रूप से घायल हैं। उनका एक हाथ जख्मी हो गया है। इलाज के लिए उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया है। मामले की छानबीन की जा रही है। नेता प्रतिपक्ष Tejashwi यादव ने आज BJP पर कड़ा हमला किया है। उन्होंने सोशल मीडिया पर पोस्ट कर बिहार में महाजंगल राज होने का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा, सरकार के अंदर ही जब स्थिति इस सीमा तक अविश्वासपूर्ण, अराजक और विस्फोटक हो गई है तो भाजपा के उप मुख्यमंत्री, मंत्रियों, विधायकों और सांसदों को अपनी ही राज्य सरकार की पुलिस विधि व्यवस्था और सुरक्षा व्यवस्था पर यकीन नहीं रहा तो कहा ही क्या जाए। उन्होंने कहा कि भाजपा के अधिकांश नेताओं को केंद्र सरकार ने वाई श्रेणी की सुरक्षा प्रदान की है, क्योंकि उन्हें अपनी ही डबल इंजन सरकार, गृहमंत्री और बिहार पुलिस पर भरोसा नहीं है। जो मुख्यमंत्री, भाजपाई मंत्री, विधायक और सांसद स्वयं की सरकार में सुरक्षित नहीं महसूस करता है, वह जनता को क्या खाक सुरक्षा का एहसास कराएगा। जनता की गाढ़ी कमाई के दम पर केंद्रीय सुरक्षा बलों से स्वयं की सुरक्षा करवाना ही उन बुजदिल डरपोक भाजपाइयों का संस्कार और इतिहास है। JDU विधायक गोपाल मंडल अपने बयानों को लेकर हमेशा सुर्खियों में रहते हैं। एक बार फिर से उन्होंने BJP पर हमला किया है। ओवैसी की पार्टी के 4 विधायकों के RJD में शामिल होने को लेकर उन्होंने BJP को घेरा। गोपाल मंडल ने फिर दो टूक कहा कि BJP में मुस्लिम शामिल नहीं होना चाहते हैं, वे उस पार्टी से परहेज करते हैं। JDU का BJP से गठबंधन है तो ऐसे में ओवैसी की पार्टी के विधायक JDU में क्यों शामिल होंगे। उन्होंने कहा कि BJP के कारण ही मुस्लिम विधायक JDU में शामिल होना नहीं चाहते हैं। BJP में तो मुस्लिम विधायक और इस जाति के वोटर सटना ही नहीं चाहते हैं। गोपाल मंडल ने यह भी कहा कि RJD से बढ़कर मुसलमानों के हित में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने काम किया है, फिर भी BJP से हमारा गठबंधन रहने के कारण मुस्लिम हम लोगों के साथ नहीं आते हैं।
अग्निपथ योजना को लेकर बिहार के विपक्षी दल लगातार विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन एनडीए में शामिल पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी भी इसे लेकर लगातार हमले कर रहे हैं। वे तेजस्वी के स्टैंड के साथ खड़े दिख रहे हैं। उन्होंने केंद्र सरकार को अग्निपथ योजना को आज न कल वापस लेना ही होगा, सरकार को इस पर फिर से विचार करना चाहिए, ऐसा कहा। अग्निपथ को लेकर युवाओं में असंतोष है। सरकार को 4 साल के बदले 12 या फिर 14 वर्ष इसे करना चाहिए। उन्होंने कहा कि मुझे लगता है कि आज न कल सरकार को यह फैसला वापस लेना होगा। ऐसे में सरकार अग्निपथ स्कीम पर विचार कर इसे पहले ही वापस ले ले तो ज्यादा ठीक रहेगा। बिहार में सीएसपी से लूट का मामला थम नहीं रहा है। अपराधी लगातार इस तरह की घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं। मिल रही जानकारी के अनुसार सीएसपी संचालक को गोली मारकर 10 लाख कैश लूट लिया गया है। ये बड़ा मामला कटिहार जिले के ग्राहक सेवा केंद्र से निकल कर आया है। लैपटॉप को भी बदमाशों ने छीन लिया। यह वारदात अहमदाबाद थाना क्षेत्र में हुई है। बाइक सवार अपराधियों ने लूट के दौरान सीएसपी संचालक अखिलेश कुमार को गोली मारी। पुलिस के अनुसार उसे 3 गोली लगी है। गंभीर हालत में संचालक को पहले अहमदाबाद स्वास्थ्य केंद्र ले जाया गया, वहां उसे जिला सदर अस्पताल में रेफर कर दिया गया। कट्टा पुल के पास हुई इस घटना से लोग दहशत में हैं। वहीं इस मामले में अब तक किसी को गिरफ्तार नहीं किया गया। बिहार के प्रशासनिक महकमे में कल से आज तक में व्यापक स्तर पर तबादला किया गया है। इसी कड़ी में बिहार सेवा आयोग के अनगिनत अधिकारियों का ट्रांसफर किया गया है। मिल रही जानकारी के अनुसार बिहार के 75 प्रखंड विकास पदाधिकारियों समेत 1400 सरकारी कर्मियों का तबादला हुआ है। इसकी अधिसूचना ग्रामीण विकास विभाग समेत अन्य विभागों की ओर से जारी की गई है। आज किए गए तबादले में बासा के 28 पदाधिकारी भी शामिल है। इसमें कई जिले के अपर जिला दंडाधिकारी, एडीएम और अपर समाहर्ता स्तर के पदाधिकारी शामिल हैं। बिहार में मॉनसून ने अब तेवर दिखाना शुरू कर दिया है। पटना समेत मैक्सिमम जिलों में बारिश हो रही है। इसे लेकर मौसम विभाग ने 72 घंटों का अलर्ट जारी किया है। साथ ही कई जिलों में वज्रपात की चेतावनी भी दी है। खासकर शिवहर, सीतामढ़ी, गोपालगंज, मधुबनी, सुपौल, अररिया, किशनगंज, पश्चिमी चंपारण समेत अन्य सीमावर्ती जिलों में तेज हवा के साथ मूसलाधार बारिश होने की चेतावनी दी गई है। मौसम विभाग ने यह भी कहा है कि गांवों में जब तेज बारिश हो रही है तो लोग घरों से नहीं निकले। बिहार में मॉनसून के तेवर के साथ ही नदियों का भी जलस्तर बढ़ने लगा है। सूबे की कई नदियां खतरे के निशान के पार हो गई है। वहीं कई निचले इलाकों में भी बाढ़ की स्थिति हो गई है। मुजफ्फरपुर में बागमती लाल निशान के पार होने से दर्जन भर पंचायतों का संपर्क टूट गया है। कटिहार में महानंदा नदी का भी वाटर लेवल बढ़ने से सैलाब जैसे हालात बन गए हैं। जिले के कदवा प्रखंड की कई पंचायतों में नदी का पानी फैल गया है। पानी के दबाव से नरगद्दा गांव के पास बना डायवर्जन कटकर बह गया है, जिससे कई गांवों का जिला मुख्यालय से संपर्क टूट गया है। डायवर्जन कटाव की जानकारी मिलने के बाद डीएम उदयन मिश्रा ने मौके पर पहुंचकर हालात का जायजा लिया।
पटना और मुजफ्फरपुर में तेज बारिश की वजह से कई इलाकों में पानी जमा हो गया। पटना के राजीव नगर, राजेंद्र नगर समेत अन्य इलाकों में जहां पानी जम गया, वहीं मुजफ्फरपुर में तो शहर टापू में तब्दील हो गया। मुजफ्फरपुर में तो कुछ देर की बारिश में शहर पानी पानी हो गया। स्मार्ट सिटी के दावे कुछ ही देर में खोखले साबित हो गए। गली मोहल्ले तो छोड़िए, शहर के मुख्य बाजार से लेकर अस्पताल तक पानी पानी हो गया। मुजफ्फरपुर का सदर अस्पताल भी चारों तरफ पानी से घिर गया है। पूरे देश में आज धूमधाम से जगन्नाथ रथ यात्रा मनाई गई। इसी सिलसिले में पटना के इस्कॉन टेम्पल से भी जगन्नाथ रथ यात्रा निकाली गई, जिसमें हजारों की संख्या में श्रद्धालु शामिल हुए। वहीं इस रथ यात्रा को काफी धूमधाम से निकाला गया। पूरे शहर भर में ये रथ यात्रा घूमी और श्रद्धालुओं का सैलाब इस दौरान दिखाई।
Live cities की नाइट बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। खबरों की दुनिया में बने रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें। आप हमें ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।